हेलो दोस्तों, मेरा नाम RISHIKESH कुमार, मेरा यूट्यूब चैनल MODULAR CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम BIHAR BOARD 2021 और CBSE BOARD 2021 में HALOALKANE and HALOALARENS के 20 IMPORTANT QUESTION करने जा रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आ, आप तक पहुंचे। चलिए आपके बिना समय लिए हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, जिसमें सबसे फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन है the general formula of monohaloalkane is. तो देखिए द मोनोहेलो एल्केन, तो HALOALKANE किसको कहते हैं दोस्तों? तो HALOALKANE आपको आर एक्स, आर एक्स को HALOALKANE कहते हैं। आर एक्स जहां पर भी रहेगा समझ जाइए ये HALOALKANE है। HALOALKANE जनरली जो बनता है एल्केन से, और उसमें भी मोनो, अब मोनो मतलब क्या होना चाहिए, एक हेलोजन होना चाहिए। अब हेलोजन एक्स से, एक्स जो है वो हेलोजन ग्रुप को डिनोट करता है, एक्स जो है वो हेलोजन ग्रुप को डिनोट करता है। तो यहाँ पर आर एक्स है दोस्तों, तो आर एक्स यानी एल्काइल हैलाइड भी कहते हैं, इसको HALOALKANE भी कहते हैं। उसमें भी मोनो हेलोजन, मोनो मतलब कितना हेलोजन ग्रुप होना चाहिए, एक हेलोजन ग्रुप होना चाहिए, उसको मोनो हेलोजन कहते हैं। तो देखिए HALOALKANE, पहले एल्केन का जनरल फार्मूला यानी सामान्य सूत्र जो होता है C N H two N plus two होता है, ठीक है दोस्तों। लेकिन हम लोग को इसमें HALOALKANE का यानी एक हाइड्रोजन हटेगा और एक हेलोजन क्या है जुटेगा, यानी इसका general formula C N H two N plus one, यानी एक हाइड्रोजन हट गया और एक हेलो जुटे जुटेगा यानी एक्स। तो ऑप्शन चेक करते हैं दोस्तों। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है C N H two N X, यानी ये तो नहीं होगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन चेक करते हैं। तो second C N H two N plus one X, यानी सेकंड आपका क्या है राइट आंसर, यानी इस क्वेश्चन फर्स्ट का क्वेश्चन के आंसर राइट आंसर बी है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ethyl iodide react with A G two O. सबसे पहले इथाइल आयोडाइड क्या कहते हैं, तो C H three, C H three, C H three, C H two को इथाइल कहते हैं। और इसमें अगर जो भी लग जाए, एक्स लगेगा तो इथाइल क्लोराइड होगा, बी आर लगेगा तो इथाइल ब्रोमाइड होगा, और आई लगेगा तो इथाइल आयोडाइड होगा, एफ लगेगा तो इथाइल फ्लोराइड होगा। तो यहाँ इथाइल आयोडाइड कहते हैं और इसको रिएक्ट करते हैं, ट्रीट करवाते हैं, इसको जो हम लोग ट्रीट करवाते हैं दोस्तों, ट्रीट करवाते हैं ए जी टू ओ यानी silver powder, sorry silver oxide, A G टू ओ सिल्वर ऑक्साइड से करवाते हैं तो ये जो देता है हम लोग को ईथर देता है। क्या देता है? ईथर। ईथर यानी आपका क्या होगा? आपका बी ऑप्शन। बी क्या होगा? Right option. चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप लोग को जो कहता है कि chloroform react with concentrated H N O three to give. सबसे पहले क्लोरोफॉर्म है क्या, क्लोरोफॉर्म का स्ट्रक्चर क्या होता है, क्लोरोफॉर्म का आईपेक नेम क्या होता है। तो क्लोरोफॉर्म कहते हैं दोस्तों कि C H C L three को क्लोरोफॉर्म कहते हैं। इसका आईपेक नेम होता है ट्राइक्लोरोमीथेन। इसका आईपेक नेम होता है ट्राइक्लोरोमीथेन। और इसको ट्रीट करवा रहे हैं concentrated H N O three. Concentrated कहने का मतलब गाढ़ा एच एन ओ थ्री का जो घोल होता है, विलयन होता है, सॉल्यूशन होता है, उससे रिएक्शन करवा रहे हैं। और जब ये रिएक्शन करवाता है तो इसका जो होता है एच और एच एन ओ थ्री को जरा लिखिएगा तो एच ओ एन ओ टू लिख सकते हैं। तो यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच क्या निकल जाएगा, एच टू, और जो बच जाएगा दोस्तों वो C H C C L three N O two बचेगा। और ये C C L three N O two जो है वो जो आपको देगा वो आपको क्लोरोपिक्रीन देता है दोस्तों। क्या देता है? क्लोरोपिक्रीन। और इस क्लोरोपिक्रीन जो है पूछेगा क्वेश्चन कि क्लोरोपिक्रीन का फार्मूला क्या होता है, तो क्लोरोपिक्रीन कहते हैं C C L three N O two को क्लोरोपिक्रीन कहते हैं। और ये क्लोरोपिक्रीन जो है वो टीयर गैस है। टीयर गैस करने का मतलब आंसू गैस, आंसू गैस का भी फार्मूला पूछता है तो C C L three N O two होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि chloroform is heated with silver powder. तो क्लोरोफॉर्म तो आपको बता दिए कि आपका क्या होगा, C H C L three, इसको दो मॉलिक्यूल एजी पाउडर सिल्वर से रिएक्शन करवाते हैं सिक्स एजी से, तो ये जो आपको है C H triple bond C H बनेगा, जिसको आप शॉर्ट में सी टू एच टू बोलते हैं। और इस सी टू एच टू का नाम एसीटिलीन है, एसीटिलीन है। और यही दोस्तों कि यहाँ पर से जो आपका बनता है क्लोरोफॉर्म को हीट करते हैं सिल्वर पाउडर से तो एसिटिलीन बनता है। और एसिटिलीन जिसको हम लोग सी टू एच टू कहते हैं। और सी टू एच टू यानी ऑप्शन नंबर आपका क्या है दोस्तों, ए, यानी चार का राइट आंसर जो है ओ है। यानी क्लोरोफॉर्म को अगर सिल्वर पाउडर से हीट कीजिएगा तो सी टू एच टू बनेगा।
चलिए next question five number question की ओर बढ़ते हैं। तो फाइव नंबर क्वेश्चन कहता है दोस्तों कि फाइव नंबर क्वेश्चन कहता है Grubbs method is used for the preparation of. देखिए ग्रॉब्स प्रोसेस क्या है, तो ग्रॉब्स एक साइंटिस्ट है जो लुकास रिएजेंट को बताया कि अगर कोई एल्कोहल हो, अगर कोई एल्कोहल हो, जैसे मान लिया जाए इथाइल एल्कोहल, आ इसको आप ट्रीट करवा दिए लुकास रिएजेंट से। लुकास रिएजेंट क्या कहते हैं, तो एनहाइड्रस मतलब सूखा हुआ Z N C L two, Z N C L two और कॉन्सेंट्रेटेड एच सी एल से अगर ट्रीट करवाते हैं यानी रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ का ओ एच और यहाँ का आपका एच क्या होता है, बाहर निकाल के एच टू ओ बनाता है, और जो आगे बढ़ता है वो C H three C H two और यहाँ पर क्या जुड़ जाता है दोस्तों, ओ एच, यानी ये आपका क्या है, राइट, यहाँ जुड़ जाता है, सॉरी दोस्तों, यहाँ जुड़ जाता है सी एल, यहाँ क्या जुड़ जाता है, सी एल, ये सी एल यहाँ पे जुड़ जाता है, यानी बनाया आपको इथाइल क्लोराइड, यानी इथाइल क्लोराइड को हम लोग कह सकते हैं, इथाइल क्लोराइड का फार्मूला हो सकता है C two H five C L, यानी इसी को इथाइल क्लोराइड कहते हैं। ये ऑप्शन नंबर क्या है दोस्तों, पाँच का ए, यानी ए इसका क्या है, राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन, फिर सिक्स नंबर क्वेश्चन करते हैं। तो the formula of chloroform is, देखिए आगे क्वेश्चन, हम आपको क्लोरोफॉर्म का फार्मूला भी बताए थे कि क्लोरोफॉर्म का फार्मूला क्या होगा, C H C L three, यानी बी का आपका सिक्स का राइट आंसर क्या होगा, बी। चलिए अगला क्वेश्चन है आपको दोस्तों कि सेवन नंबर क्वेश्चन है कि which of the following is the formula of pyrene. देखिए पायरीन का फार्मूला जो होता है उस सी सी एल फोर को पायरीन कहते हैं, सी सी एल फोर को पायरीन कहते हैं। इसी का नाम कार्बन टेट्राक्लोराइड भी है सी सी एल फोर को, इसी को टेट्राक्लोरोमीथेन भी कहते हैं। और इसका यूज जो है दोस्तों, आपको इसका यूज जो है आपका फायर एग्जिस्टिंगवर में किया जाता है, यानी आग, झाग अग्निशामक में इसका उपयोग किया जाता है, यानी आग को बुझाने के लिए इसका उपयोग करते हैं। जैसे हम लोग क्या बिजली से आग लगेगा तो क्या हम लोग पानी से बुझाएंगे? नहीं। इसी तरह का फायर एग्जिस्टिंगवर यानी सी सी एल फोर पायरीन का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एट नंबर जो क्वेश्चन है वो कहता है कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, eight number question, the reaction C six H five N two C L. जरा इसका नाम देखिए दोस्तों, C six H five N two C L, जरा इसका स्ट्रक्चर हम बनाते हैं तो ये जरा बेंजीन टाइप के होता है। बेंजीन में एन टू और सी एल लगता है तो इसी का जो होता है बेंजीन में एन टू और सी एल लगता है, इसी को बोलते हैं C six H five N two C L. इसी का एक स्पेशल नाम है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। इसको ट्रीट करवाते हैं सी यू सी एल और सी यू एच सी एल से, तो ये जो बनता है वो क्लोरोबेंजीन बनता है दोस्तों। क्या बनता है? क्लोरोबेंजीन। यहाँ जो बनता है आपको दोस्तों वो क्या बनता है? क्लोरोबेंजीन। ये जो है आपका क्लोरोबेंजीन, और ये जो क्लोरोबेंजीन बनता है इस रिएक्शन का नाम होता है क्लोरोबेंजीन बनता है, और इस रिएक्शन का नाम होता है सैंडमेयर रिएक्शन। इस रिएक्शन का नाम क्या नाम होता है? सैंडमेयर रिएक्शन। यानी आठ का आंसर आपका क्या होगा दोस्तों? बी आंसर होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लेकर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, कि नाइन नंबर क्वेश्चन है कि one of the important constituents of tear gas. अभी बताए थे कि टीयर गैस किसको कहते हैं, तो टीयर गैस जो बना था वो क्लोरोपिक्रिन था। और क्लोरोपिक्रिन का फार्मूला बताए थे कि C C L three N O two, यानी नाइन का आंसर आपको है दोस्तों, नाइन का आंसर बी है, कि पीछे वाला क्वेश्चन था, रिपीटेड क्वेश्चन। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों कि which of the following is haloarene. Haloarene benzene में अगर आपका कहीं पर भी एक्स ग्रुप लगा हुआ था कोई भी कार्बन से, उसको हेलो एरीन कहते हैं। और इसी का एक नाम और डिनोट होता है ए आर एक्स से, इसी को हेलो एरीन कहते हैं। यानी option number A R X कहाँ है दोस्तों, यानी ए पर। ए आर एक्स कहाँ है दोस्तों, तो ए पर, यानी इसका देन का आंसर क्या होगा, ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following Lucas reagent. अब देखिए फिर आगे आपका लुकास रिएजेंट। तो लुकास रिएजेंट कह रहे हैं दोस्तों कि Lucas reagent anhydrous Z N C L two और कॉन्सेंट्रेटेड एच सी एल को लुकास रिएजेंट कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर क्या बी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। लुकास रिएजेंट आपका anhydrous Z N C L two concentrated H C L को कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है दोस्तों बारह नंबर क्वेश्चन की अगर वो बढ़ते हैं तो बारह नंबर क्वेश्चन कहता है कि dihydrogen atom in chloroform are. तो क्लोरोफॉर्म का जो हाइड्रोजन एटम होता है, क्लोरोफॉर्म का फार्मूला बताए थे C H C L three. देखिए क्लोरोफॉर्म का जो हाइड्रोजन होता है वो एसिडिक होता है दोस्तों, एकदम याद रखिएगा क्लोरोफॉर्म का हाइड्रोजन जो होता है वो एसिडिक होता है, यानी बारह का जो आंसर होगा, बारह का जो आंसर होगा वो क्या होगा, ए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन में आपको है कि तेरह नंबर क्वेश्चन आपको है कि तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है which of the following compound is B H C. एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बी एच सी का क्वेश्चन ये नीट में भी मिलेगा, मेंस में भी मिलेगा, स्टेट बोर्ड इंजीनियरिंग में भी मिलेगा, आपको बहुत सारे को इस तरह का क्वेश्चन मिलता है। चलिए देखिए, इस तरह का क्वेश्चन हम आप लोग को बोर्ड में भी करवा रहे हैं। आगे जब बोर्ड, BIHAR BOARD और CBSE BOARD का, BIHAR BOARD का एग्जाम अगर खत्म हो जाएगा दोस्तों, तो फिर हम आप लोग को नीट का और जेई का प्रैक्टिस सेट करवाएंगे, जो इस बार आपको जेई जो है चार बार मेंस लेगा दोस्तों। तो चारों बार मेंस का जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, जो इंपॉर्टेंट कलेक्शन होगा क्वेश्चन का, उस सभी क्वेश्चन हम लोग देखेंगे और प्रैक्टिस सेट आपको कम से कम बीस से पच्चीस प्रैक्टिस सेट करवाएंगे। और अब मेरे <clears throat> चैनल पर बीस से प्रैक्टिस, बीस से पच्चीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन से आपको सेट करवाएंगे दोस्तों। और उसमें हम लोग देखेंगे कि नीट में कैसा क्वेश्चन आता है, जेई में कैसा क्वेश्चन होता है। तो आप मेरे चैनल पर बने रहिए और नए नए वीडियो का आपको मिलते रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके ओर पहुंचे और आपको बोर्ड एग्जाम या CBSE BOARD एग्जाम, नीट और जेई में आप अच्छे मार्क्स ला सके और अपने भविष्य को सिक्योर कर सके। चले बिना समय लिए हुए वीडियो को और आगे बढ़ाते हैं। तो क्वेश्चन था आपको, क्वेश्चन था तेरह नंबर क्वेश्चन था, which of the following compound is BHC। तब बी एच सी जो होता है इसका नाम बेंजीन हेक्साक्लोराइड है और इसी को मार्केट में गैमेक्सिन बोलते हैं। तब बेंजीन हेक्साक्लोराइड जो है इसे वो गैमेक्सिन भी बोलते हैं। ये जो होता है इसका फार्मूला होता है आपको C six H six C L six, यानी आपका जो ये कलो इस तरह का जो स्ट्रक्चर है ये बेंजीन का, इसके प्रत्येक का आपको प्रत्येक जो आपका जो है आपका कार्बन होता है उस पर एक क्लोरीन और एक क्या होगा हाइड्रोजन, एक क्लोरीन और एक क्या होगा हाइड्रोजन होगा, फिर एक क्लोरीन और एक क्या होगा हाइड्रोजन होगा, फिर एक क्लोरीन और एक क्या होगा हाइड्रोजन होगा, फिर एक क्लोरीन और एक क्या होगा हाइड्रोजन होगा, प्रत्येक पर दोस्तों। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं बेंजीन हेक्साक्लोराइड, यानी राइट आंसर तेरह का क्या होगा ए। फिर आपको वुर्ज रिएक्शन फॉर्म, वुर्ज रिएक्शन में हमेशा एल्केन बनता है। अब एल्केन जब भी बनेगा तो इवेन नंबर ऑफ कार्बन का एल्केन बनेगा, यानी जितना अल्काइल हैलाइड का कार्बन होगा उतना दुगना आपको बनेगा। देखिए वुर्ज रिएक्शन से हम आपको Wurtz reaction, Wurtz Fittig reaction, Fittig reaction, ये तीन गो आपको इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो आपको करवा चुके हैं सब्जेक्टिव में। अगर आप वुर्ज रिएक्शन नहीं जानते, वुर्ज फिटिंग रिएक्शन नहीं जानते, फिटिंग रिएक्शन नहीं जानते, तो मेरे चैनल पर जाइए, वुर्ज फिटिंग रिएक्शन सर्च कीजिए, आपको वुर्ज फिटिंग आएगा और वुर्ज फिटिंग से अभी सभी आपको सब्जेक्टिव आप कर लीजिएगा। चलिए वुर्ज फिटिंग क्या है, तो वुर्ज फिटिंग में आपको जो बनता है हायर एल्केन बनता है। जब क्वेश्चन आपको आ जाए कि हायर एल्केन और एल्केन, तो हायर एल्केन मारिए, ऑप्शन ए इसका क्या होगा बी। अब फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, which of the following is iodoform.
अब आपको आयोडोफॉर्म क्या है, तो हम क्लोरोफॉर्म बताते हैं सी एच सी एल थ्री, तो आयोडोफॉर्म भी जो होता है दोस्तों, आयोडोफॉर्म जो होता है उस सी एच आई थ्री को आयोडोफॉर्म कहते हैं, यानी आपका पंद्रह का आंसर नंबर क्या होगा, ए। सोलह है which of the following is vinyl chloride. देखिए जब भी विनाइल का कंसेप्ट आए, एक बात एकदम ध्यान दीजिएगा, जब भी विनाइल का कंसेप्ट आए तो विनाइल जो है C H two double bond C H को विनाइल कहते हैं। अब विनाइल में अगर क्लोरा क्लोरीन लग जाए तो क्लोराइड, आयोडीन लग जाए तो आयोडाइड, ब्रोमीन लग जाए तो ब्रोमाइड, फ्लोरीन लग जाए तो फ्लोराइड, साइनाइड लग जाए तो साइनाइड। तो यहाँ पूछता है विनाइल क्लोराइड, यानी क्या लग जाएगा, सी एल, यानी ऑप्शन आपका ये सी एल लग जाएगा, विनाइल क्लोराइड बोलता है, और ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए, यानी सोलह का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, ए। अगला क्वेश्चन आपको चलते हैं सत्रह, which of the following compound Wurtz compound, which of the following contain Wurtz Fittig reaction. Wurtz Fittig reaction क्या है, तो उर्ज फिटिंग रिएक्शन आपको है कि उर्ज फिटिंग, उर्ज फिटिंग मतलब एक अल्काइल हैलाइड एक आपका एराइल है, ट्रीट होता है किससे, सोडियम से, यानी इसका राइट आंसर जो होगा आपका सी होगा दोस्तों, यानी इसका राइट आंसर क्या होगा, सी। फिर आपका है R M G X, R M G X को हमेशा याद रखिएगा, आर एम जी एक्स यानी अल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड, और alkyl magnesium halide Grignard reagent को कहते हैं। एल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड आपको Grignard reagent R M G X, X की जगह पर कोई भी आपको हेलोजन ग्रुप रह सकता है, जैसे chlorine, bromine, fluorine, bromine, iodine हो सकता है। फिर अगला क्वेश्चन है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको सिग्मा बॉन्ड, और ये लास्ट क्वेश्चन सिग्मा बॉन्ड से क्वेश्चन हमेशा भी आएगा। सिग्मा बॉन्ड में हमेशा याद रखिएगा कि सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड होगा तो एक सिग्मा होगा, डबल बॉन्ड होगा तो एगो पाई और एगो सिग्मा, और ट्रिपल बॉन्ड होगा तो एगो पाई, दो गो पाई और एगो बीच में क्या होगा, सिग्मा। तो यहाँ क्लोरोफॉर्म की बात है, तो क्लोरोफॉर्म की अगर बात है तो क्लोरोफॉर्म का formula H C C L C L और ये क्या है, सी एल, यानी सिग्मा यहाँ कितना होगा, सिग्मा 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 सिग्मा, यानी टोटल सिग्मा कितना है, चार, यानी ये आपका क्लोरोफॉर्म का नाइन का उन्नीस का आंसर क्या होगा, ए। थैंक यू दोस्तों।